Good morning students, welcome to my channel Max Classes. Students, in this video we are going to solve a question number 5 from the exercise 18D. The chapter name is Mean, Mode and Median. Our question number 5 is this: a survey regarding the heights in centimeter of 50 girls. Okay, हमें दिया हुआ है कि एक सर्वे किया गया 50 गर्ल्स का और उनकी हाइट का सर्वे किया गया। Okay, of a class was conducted and the following data was obtained. हमें इस तरीके का डेटा हमें मिला है जब हमने सर्वे किया। 50 गर्ल्स का सर्वे किया था हमने और हमें ये डेटा मिला है कि हाइट्स इन सेंटीमीटर में कैसे दी हुई है कि 120 सेंटीमीटर से लेके 130 सेंटीमीटर तक जो हाइट थी गर्ल्स की वो कितनी गर्ल्स थी, 2 गर्ल्स थी। ओके, 130 से लेके 140 तक, 140 सेंटीमीटर तक जितनी भी स्टूडेंट्स गर्ल्स की हाइट थी वो कितनी थी, 8 गर्ल्स की हाइट इसके बीच में लाई कर रही थी। अगर हम देखें तो 12 गर्ल्स की हाइट कितनी थी, 140 से लेके 150 सेंटीमीटर के बीच में लाई कर रही थी। तो हमें इस क्वेश्चन में फाइंड आउट क्या करना है, we have to find out the mean, median and the mode of the following data. Okay, mode of the above data, हमें इसका मीन, मॉड एंड मीडियन तीनों ही चीज़ें फाइंड आउट करनी है। ओके, सबसे पहले जब भी हम स्टैटिस्टिक्स के क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो हम देखते हैं कि हमें क्या करना है, हमें देखना है कि हमारी जो डेटा है ओके वो इंक्लूसिव फॉर्म में है या फिर एक्सक्लूसिव फॉर्म में है। ये अगर हम देखें यहाँ पे तो यहाँ पे जो 130 है और यहाँ पे भी 130 रिपीट हो रहा है, यहाँ पे आपका 140 था, ये 140 नेक्स्ट क्लास में रिपीट हो रहा है। तो इस क्लास का जो, इस टाइप की जो क्लास होती है उसे हम क्या बोलते हैं, एक्सक्लूसिव फॉर्म बोलते हैं, एक्सक्लूसिव फॉर्म बोलते हैं। और एक्सक्लूसिव फॉर्म क्यों बोलते हैं ऐसा मैं एक्सप्लेन कर चुकी हूँ मेरे प्रीवियस वीडियोज़ में, तो आप प्लेलिस्ट में जाके वहाँ पर चेक कर सकते हैं। इंक्लूसिव और एक्सक्लूसिव फॉर्म के सारे क्वेश्चन वहाँ पे अपलोड किए हुए हैं। तो ये एक्सक्लूसिव फॉर्म का यहाँ क्वेश्चन है, तो हम इसे नॉर्मल तरीके से सॉल्व करते हैं। और अगर इंक्लूसिव फॉर्म में क्वेश्चन होता है तो वहाँ पे इस तरीके से नंबर्स रिपीटेड नहीं होते, जैसे 130 है तो यहाँ पे 130 रिपीट नहीं होगा। ओके, वहाँ पे रिपीट नहीं होगा तो इंक्लूसिव फॉर्म होता है। और इंक्लूसिव फॉर्म में जब भी क्वेश्चन होता है तो हम उसे एक्सक्लूसिव फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। ओके, तो यहाँ पे तो ये ऑलरेडी एक्सक्लूसिव फॉर्म में है तो हमें किसी भी तरह की कन्वर्जन की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, हम डायरेक्ट टेबल पर जाएंगे। ओके, टेबल बनाएंगे हम। तो हम जब टेबल बनाएंगे तो हमने यहाँ पे हाइट्स एंड सेंटीमीटर सारी क्लास जो हमें दी हुई थी वो यहाँ पे मेंशन कर ली, जो भी क्वेश्चन में दिया हुआ था। मिड वैल्यू निकाल ली। मिड वैल्यू किस तरीके से निकालते हैं हम, मिड वैल्यू यहाँ पे हम इसे बोलते हैं class mark. Okay, class mark भी बोलते हैं और मिड वैल्यू भी बोलते हैं। किस तरीके से निकालते हैं हम, जो भी लोअर लिमिट है क्लास की और जो अपर लिमिट है इन दोनों को हम ऐड करते हैं और डिवाइडेड बाय 2 करते हैं। जैसे कि ये 120 था लोअर लिमिट यहाँ पे, ओके 120 और अपर लिमिट कितनी थी 130 थी, इस पर्टिकुलर एक फर्स्ट क्लास की देख रहे हैं हम। तो यहाँ पे 0 से 0 ये मतलब ऐड कर देंगे, 3 plus 2 5 and 2, you will get 250। अब इस 250 में हम क्या करेंगे, 2 से डिवाइड कर देंगे। जब हम इसे 2 से डिवाइड करेंगे तो कितना मिलेगा, टू वन ज़ा टू एंड टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर एंड टू फाइव ज़ा टेन, ओके। तो वन ट्वेंटी फाइव आपको यहाँ पे मिल जाएगा। उसी तरीके से सेम वे में हम नेक्स्ट क्लास कंसिडर करेंगे वन थर्टी से लेके वन फोर्टी वाली। जब आप इसे ऐड करेंगे तो आपको मिलेगा टू सेवेंटी, और टू सेवेंटी को जब आप टू से डिवाइड करेंगे तो आपको मिलेगा वन थर्टी फाइव, ओके। आपको क्या करना है, अपर लिमिट और lower limit, upper limit plus lower limit को ऐड करना है और डिवाइडेड बाय आपको टू करना है। तो क्लास मार्क या फिर मिड वैल्यू मिल जाएगी। सारे क्वेश्चन में हम इसी पैटर्न को फॉलो करते हुए आ रहे हैं। अगर आपने पहले वीडियोस देखें तो आपको ये चीज़ क्लियर होगी अच्छे से, ओके। अब हमने लिया यहाँ पे फ्रिक्वेंसी। फ्रिक्वेंसी यदि हम देखें स्टूडेंट्स तो ये हमें क्वेश्चन में ही दी हुई होती है। जो हमें नंबर ऑफ गर्ल्स दिया है ये क्या होता है, फ्रिक्वेंसी होता है। और फ्रिक्वेंसीज का एडिशन भी हमें पता है कि फिफ्टी गर्ल्स है, ओके। तो हमें सारी फ्रिक्वेंसीज को यहाँ पे मेंशन किया, ये सारी फ्रिक्वेंसीज यहाँ पे डाल दी हमें, ओके। यहाँ पे चेक भी कर सकते हैं कि वन ट्वेंटी से लेकर वन थर्टी की फ्रिक्वेंसी कितनी थी, टू थी। तो ये वन ट्वेंटी से लेकर वन थर्टी वाली क्लास की फ्रिक्वेंसी कितनी है, टू है। ऐसे करके सारी फ्रिक्वेंसीज को हमने यहाँ पे, अ, मेंशन करवाया है। समीशन ऑफ फ्रिक्वेंसी देखें, इन सबको ऐड किया तो फिफ्टी आएगा आपको, और ये क्वेश्चन में दिया हुआ भी है। आप क्रॉस चेक भी कर सकते हैं, वैसे क्रॉस चेक की नीड नहीं है क्योंकि आपका टाइम वेस्ट होगा, okay. So it is given. Cumulative frequency निकालते हैं। क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी हम किस लिए निकाल रहे हैं, क्योंकि हमें इसमें मीडियन निकालना है, और जब भी हम मीडियन कैलकुलेट करते हैं तो हमें क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी की नीड होती है। तो यहाँ पे हमने क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी निकाला है। क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी किस तरीके से निकालते हैं, हाँ ये मैं आपको एक बार अच्छे से रब करके एक्सप्लेन करती हूँ। वैसे अगर आपने पुराने वीडियोस देखे हैं तो आपको क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी फाइंड करना भी आता होगा, ओके। क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी हम क्या करते हैं, टू को एज इट इज़ लिखा है यहाँ पे और टू प्लस एट किया, टू को हमने एट में ऐड किया, ये प्लस का साइन बना दिया मैंने, ओके। टू प्लस एट करोगे तो आपको मिलेगा टेन। इस टेन में आप क्या करेंगे, ट्वेल्व को ऐड करेंगे, ऐड किया तो आपको कितना मिला, टेन प्लस ट्वेल्व ट्वेंटी टू। और ट्वेंटी टू में आपने ट्वेंटी को ऐड किया, आपको कितना मिलेगा, फोर्टी टू। फोर्टी टू में आपने एट को ऐड किया, यू विल गेट फिफ्टी। और वाई एक्स आई अपॉन में समीशन ऑफ एफ आई, ये कौन सी मेथड का फॉर्मूला है, ये डायरेक्ट मेथड का फॉर्मूला है, ओके। आ, अगर आप स्टेप डेविएशन मेथड अप्लाई कर रहे हैं तो स्टेप डेविएशन का, आ, अलग मेथड होता है, अलग अलग फॉर्मूला होता है। अगर आप एज्यूम्ड मीन मेथड लगा रहे हैं तो वहाँ पे भी डिफरेंट फॉर्मूलेज यूज़ होते हैं, ओके। तो हम यहाँ पे डायरेक्ट मेथड से कैलकुलेट कर रहे हैं, तो डायरेक्ट मेथड का ये फॉर्मूला होता है। तो F I into X I अगर हम देखें तो सेवन फोर नाइन ज़ीरो था और एफ आई कितना था, फिफ्टी था। तो इसको हम, इसे हम क्या करेंगे, फिफ्टी से डिवाइड करेंगे मीन कैलकुलेट करने के लिए। फिफ्टी से ज़ीरो से ज़ीरो कट जाएगा, फाइव के टेबल से तो हम कट कर सकते हैं, ओके। फाइव का टेबल सभी को अच्छे से लर्न होता है। तो वन फोर्टी नाइन पॉइंट एट आपको क्या मिल गया, मीन निकल गया। अब मीन तो आ गया हमारे पास में, अब हमें निकालना है क्या है, मीडियन। अब मीडियन में हम क्या निकालते हैं, एन बाई टू देखते हैं, ओके। तो अगर एन देखें तो एन क्या है, एन होता है हमारा समीशन ऑफ फ्रिक्वेंसीज, सारी फ्रिक्वेंसीज का एडिशन। तो वो कितना आया, फिफ्टी आया। अब हम एन बाई टू निकालेंगे, एन बाई टू मतलब फिफ्टी डिवाइडेड बाई टू करोगे तो कितना मिलेगा, ट्वेंटी फाइव मिलेगा। अब हम क्या करेंगे स्टूडेंट्स, एन बाई टू तो हमारा ट्वेंटी फाइव आ गया। अब हम देखेंगे cumulative frequency just greater than twenty five. अगर हम टेबल पे जाना पड़ेगा हमें पीछे और क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी देखेंगे just greater than twenty five, twenty five से जस्ट ग्रेटर वाली आपको फ्रिक्वेंसी देखनी है, क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी, तो कितना हो जाएगा ये फोर्टी टू है। ओके, क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी ट्वेंटी फाइव से जस्ट ग्रेटर वाली कौन सी फ्रिक्वेंसी फोर्टी टू। अगर टेबल में देखें तो फोर्टी टू के करस्पॉन्डिंग जो क्लास होगी वो कौन सी आपकी क्लास होगी, मीडियन क्लास होगी। तो वन फिफ्टी से वन सिक्सटी वाली क्लास आपकी कौन सी होगी, मीडियन क्लास। ओके, कौन सी क्लास होगी, मीडियन क्लास। यहाँ पे अच्छे से पूरा लिखा हुआ है, आप यहाँ पे नोट डाउन कर सकते हैं कॉपी में। The cumulative frequency just greater than 25 is 42 and the corresponding class is this. So the median is this. Median आपका ये निकल के आ गया है। अब हमें क्या करना है, हमारे पास में आ, क्लास तो हमें पता चल गई, अब हमें फॉर्मुलेस में जो जो चीज़ें रिक्वायर्ड है हम उसकी वैल्यूज़ को चेकअप करेंगे कि क्या है वैल्यूज़। अब 150 से 160 अगर देखें तो एल क्या है, L is the lower limit of the median class, lower limit, okay, lower limit of median class, median class की, मीडियन क्लास की लोअर लिमिट है ये, तो lower limit of the median class 150, तो एल का वैल्यू कितना हो जाएगा, 150 हो जाएगा। एच क्या होता है आपका, स्टेप साइज होता है। ओके, एच क्या होता है, एच इज इक्वल्स टू आपका होता है स्टेप साइज या फिर क्लास साइज बोलते हैं। कोई सी भी क्लास लें आप और उसमें आप अपर लिमिट को लोअर लिमिट से सब्ट्रैक्ट कर लें, ओके, तो आपको क्या मिल जाएगा, एच मिल जाएगा। तो कोई सी भी क्लास ले सकते हैं, आपने सपोज फर्स्ट वाली क्लास ले ली 120 से लेके 130 वाली, तो 130 अपर लिमिट है और लोअर लिमिट कितनी 120 है, तो यहाँ पे कितने का डिफरेंस है, 10 का डिफरेंस है, तो ये एच क्या हो जाएगा आपका, क्लास का साइज हो जाएगा। ओके, तो एच यहाँ पे कितना आ गया, 10 आ गया, क्लास साइज आ गया। अब एफ क्या है, frequency of the median class, median class की फ्रिक्वेंसी। तो आपकी मीडियन क्लास कौन सी थी, 150 से 160 वाली क्लास थी, तो उसके फ्रिक्वेंसी क्या आएगी, अगर हमें टेबल पे जाना पड़ेगा, टेबल पे अगर हम देखें तो 150 से 160 वाली जो क्लास है उसकी फ्रिक्वेंसी कितनी है, 20 है, तो एफ कितना हो जाएगा आपका, 20 हो जाएगा। Okay, so F is 20 here, F is 20। Okay, अब C, C F of the preceding class है ना, सी एफ क्या होता है, C F of the preceding class, मतलब कि जो मीडियन क्लास है उसकी जस्ट पहले वाली क्लास का सी एफ लेना है आपको। ओके, तो अगर हम यहाँ पे देखें स्टूडेंट, तो ये कौन सी थी, ये तो हमारी मीडियन क्लास थी। ओके, मीडियन क्लास के जस्ट पहले वाली क्लास कौन सी होगी, ये 140 से 150 वाली, तो इसका जो सी एफ होगा, इसका सी एफ कितना है, 22 है, तो सी एफ कितना हो जाएगा यहाँ पे, 22 हो जाएगा, जो हमें फॉर्मूले में पुट करना है। क्या करना है हमें, जो मीडियन क्लास है उसके जस्ट पहले वाली क्लास का सी एफ देखना है हमें। ओके, तो यहाँ पे अगर हम देखें तो सी एफ कितना हो जाएगा, यहाँ पे ट्वेंटी टू हो गया। यहाँ पे एन बाई टू हमारा ट्वेंटी फाइव था, ये तो हम निकाल चुके थे। सारी वैल्यूज हमने मीडियन का ये फॉर्मूला था उसमें पुटअप करेंगे हम। फॉर्मूले अच्छे से याद रखें, ओके। फॉर्मूले में अगर मिस्टेक करी तो पूरा क्वेश्चन गलत हो जाना है आपका। एल हमने यहाँ पे रख दिया वन फिफ्टी, ओके। एच आपका टेन था, N by two twenty five था, सी आपका ट्वेंटी टू था, सी सी एफ मतलब कि, ओके। एफ आपका ट्वेंटी था। अब इसे आप कैलकुलेट करें, ट्वेंटी फाइव में ट्वेंटी टू गया, you will get three, three by twenty, और टेन से मल्टीप्लाई था तो टेन से ये जीरो से जीरो कट जाएगा, थ्री बाई टू बचा, थ्री बाई टू का बोलते हैं one point five, okay. One fifty में वन पॉइंट फाइव ऐड करोगे तो वन फिफ्टी वन पॉइंट फाइव मिलेगा आपको। सो मीडियन आपका कितना आ गया, वन फिफ्टी वन पॉइंट फाइव आपका क्या आ गया, मीडियन आ गया। अब मीडियन निकाल चुके हैं तो मॉड निकाल सकते हैं। मॉड कैसे निकालते हैं, यूजिंग दिस फॉर्मूला कि मॉड का और मीडियन का क्या रिलेशन होता है, थ्री मीडियन माइनस में टू मीन, ये अच्छे से याद रख लें आप। तो जो मीडियन की वैल्यू रखी फाइंड आउट करी थी वो मीडियन की वैल्यू हमने यहाँ पे रख दी। जो मीन निकाला था मीन हमने इतना निकाला था, इसी क्वेश्चन में हमने मीन फाइंड आउट किया था स्टार्टिंग में, तो ये इतना मीन निकाला था। ये वाली सारी वैल्यूज हमने रखी यहाँ पे रिस्पेक्टिव वैल्यूज और इनको सब्ट्रैक्ट किया तो वन फिफ्टी फोर पॉइंट नाइन आ गया, जो कि हमारा क्या है, मॉड है। मॉड का मतलब क्या होता है कि जो सबसे ज़्यादा मैक्सिमम हाइट, मैक्सिमम स्टूडेंट्स की हाइट कितनी आ रही है, वन फिफ्टी फोर पॉइंट नाइन। मतलब ये क्या था, आपकी जो क्लास दी हुई थी वो क्लास में आपको क्या दिया था कि गर्ल्स की हाइट दी हुई थी, तो मैक्सिमम नंबर ऑफ गर्ल्स की जो हाइट थी, मैक्सिमम गर्ल्स की जो हाइट थी वो कितनी आई है, वन फिफ्टी फोर पॉइंट नाइन आई है। ये आपका मॉड का मीनिंग होता है, ओके। यहाँ पे ये क्वेश्चन हमारा कंप्लीट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी सेम पैटर्न का है, जल्दी से हम मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, सेम एक्सरसाइज का क्वेश्चन है। The following table gives the daily income of fifty workers. Fifty workers हैं आपके, फिफ्टी वर्कर्स का आपका डेली इनकम का एक वो बनाया हुआ है, आपके पास में टेबल है, चार्ट बनाया हुआ है। तो हमें क्या करना है, मीन निकालना है, मॉड निकालना, मीडियन निकालना, तीनों चीज़ें फाइंड आउट करनी है। डेली इनकम दिया है कि हंड्रेड से वन ट्वेंटी रुपीज़ जो डेली इनकम है वर्कर्स की, वो कितने वर्कर्स की है, ट्वेल्व वर्कर्स की है। वन फोर्टीन वर्कर्स की डेली इनकम किसके बीच में लाई कर रही है, वन वन ट्वेंटी से लेकर वन फोर्टी रुपीज़ के बीच में लाई कर रही है। इस तरीके से आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है। Using these table we have to find out the mean, mode and median, okay, all the three values of the central tendency we have to find out. Daily income हमने यहाँ पूरा मेंशन कर दिया। क्लास मिड वैल्यू वैसे ही निकाली जैसे अभी मैंने बताई थी। कैसे बताई थी कि अपर लिमिट को प्लस लोअर लिमिट को ऐड करें क्लास की और उसके टू से डिवाइड कर दें। जैसे वन हंड्रेड है और वन ट्वेंटी है, इन दोनों को ऐड करें, वन हंड्रेड प्लस वन ट्वेंटी कितना हो जाएगा, टू ट्वेंटी। टू ट्वेंटी को आप टू से डिवाइड कर दे कितना आया, टू ट्वेंटी, उसको टू से डिवाइड कर दे कितना आ जाएगा, वन टेन आ जाएगा। तो ये आ गया आपका वन टेन।
ओके, वन ट्वेंटी, अब नेक्स्ट क्लास लेंगे वन ट्वेंटी प्लस वन फोर्टी वाली क्लास ली, तो दोनों को ऐड करेंगे, वन ट्वेंटी प्लस वन फोर्टी किया, कितना मिलेगा, टू सिक्सटी मिलेगा। टू सिक्सटी को टू से डिवाइड कर दे तो वन थर्टी हो जाएगा। कैसे किया, टू सिक्सटी को टू से डिवाइड किया तो ये मिल गया आपको वन थर्टी। इसी तरीके से सारी मिड वैल्यूज़ निकाल ली हमने, वन फोर्टी प्लस वन सिक्सटी किया, okay, you will get three hundred, three hundred को टू से डिवाइड करोगे तो वन फिफ्टी मिल जाएगा। सारी मिड वैल्यूज़ आप फाइंड आउट कर सकते हैं, सिंपल चीज़ें हैं, कर सकते हैं। ओके, टेंथ क्लास में आ गए, इतना तो आपको मैथ्स अब आने लगा होगा। ओके, फ्रिक्वेंसीज हमें क्वेश्चन में दी हुई थी, ये हमने मेंशन करवा ली, और फिफ्टी हम यहाँ पे डायरेक्ट लिख देंगे क्योंकि डेटा कितने वर्कर्स का है, फिफ्टी वर्कर्स का डेटा है, ये आपको क्वेश्चन में गिवन है। क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी हमने फाइंड आउट की है, किस तरीके से फाइंड आउट की है आ, मैं नेक्स्ट क्लास में बताती हूँ, मतलब अभी बता रही हूँ आपको। जस्ट फ्रिक्वेंसी कैसा है, ट्वेल्व है ये, ट्वेल्व। ओके, ट्वेल्व को हमने फोर्टीन में ऐड किया, ट्वेल्व प्लस फोर्टीन करोगे, ऐड कर रही हूँ, ओके, ऐड किया है तो ट्वेंटी सिक्स मिला। ट्वेंटी सिक्स में हमने एट को ऐड किया है तो कितना मिला, थर्टी फोर मिला। थर्टी फोर में हमने सिक्स को ऐड किया तो कितना मिला, फोर्टी मिला। फोर्टी में टेन ऐड करोगे तो कितना मिलेगा, फिफ्टी मिलेगा। ओके, तो इस तरीके से क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी निकाली। ये फिफ्टी और ये फिफ्टी सेम आ रहा है, दैट मीन्स हमने सही कैलकुलेशन किया है। एफ आई में एक्स आई का मल्टीप्लाई करना है अब हमें मीन निकालने के लिए, क्योंकि मीन में इसका नीड होता है। तो वन टेन में हमने एफ आई वन टेन में हमने ट्वेल्व का मल्टीप्लाई किया तो वन थ्री टू जीरो मिलेगा, मल्टीप्लाई कर रहे हैं, okay, multiply one thirty into one forty, fourteen का मल्टीप्लाई किया तो वन एट टू जीरो मिलेगा। वन फिफ्टी इंटू एट करोगे तो ट्वेल्व हंड्रेड मिलेगा। वन सेवेंटी इंटू सिक्स करोगे वन ज़ीरो टू ज़ीरो मिलेगा। वन नाइन्टी इंटू टेन करोगे तो नाइनटीन हंड्रेड मिलेगा। फिर इन सबका एडिशन करना है, इन सबको ऐड करना है आपको। ओके, सभी को ऐड करते जाएं, सभी को ऐड करोगे तो सेवन टू सिक्स ज़ीरो मिला। अब हमें मीन निकालना है तो हम सेवन टू सिक्स ज़ीरो को फिफ्टी से डिवाइड करेंगे। Okay, seven two six zero को फिफ्टी से डिवाइड करेंगे, मीन का फॉर्मूला डायरेक्ट मेथड से हमने कैलकुलेट किया है ऐसे। ओके, फिर आपको जब डिवाइड करोगे तो आपको इतनी चीज़ें मिल जाएंगी, मीन निकल जाएगा आपका। मीन निकल गया, अब हम मीडियन निकालेंगे। मीडियन के लिए हमें एन की रिक्वायरमेंट होती है, एन होता है समीशन ऑफ फ्रिक्वेंसीज, सब एक्सप्लेन कर चुकी हूँ लास्ट लास्ट क्वेश्चन में, अभी इसी सेम वीडियो में। एन बाई टू निकालो तो ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, फिफ्टी डिवाइडेड बाई टू। अब हमारे पास में क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी देखना है ट्वेंटी फाइव से जस्ट ग्रेटर वाली, तो टेबल पे जाएं वापस, टेबल पे थोड़ा सा मैं टेबल रब कर देती हूँ। यहाँ पे हमें देखना है कि cumulative frequency just greater than twenty five, twenty five से जस्ट ग्रेटर वाली क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी कितनी है, ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी फाइव से जस्ट बड़ी वाली फ्रिक्वेंसी क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी। तो क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी कितनी है, ट्वेंटी सिक्स, और ट्वेंटी सिक्स वाली क्लास कौन सी है, वन ट्वेंटी से वन फोर्टी वाली क्लास है। तो वन ट्वेंटी से वन फोर्टी वाली क्लास का क्या हो जाएगा कि मीडियन क्लास हो जाएगी।
एल निकालना रहता है फॉर्मूले में। एल क्या होता है? Lower limit of the median class. तो एल कितना हो जाएगा यहाँ पे? वन ट्वेंटी हो जाएगा, क्योंकि लोअर लिमिट कितनी है? वन ट्वेंटी मीडियन क्लास की, वन ट्वेंटी आ गया। स्टेप साइज निकालते हैं आप, स्टेप साइज कैसे निकालते हैं? अपर लिमिट माइनस में लोअर लिमिट करते हैं। तो अपर लिमिट कोई सी भी क्लास ले लें, कोई सी भी क्लास ले लें, तो मीडियन क्लास लेना या फिर कोई सी भी क्लास ले लें, तो वन ट्वेंटी माइनस में हंड्रेड करोगे तो कितना मिल जाएगा? ट्वेंटी मिल जाएगा। वन ट्वेंटी माइनस में hundred is equals to twenty, तो H is equals to twenty आ जाएगा आपके पास में। आपको फॉर्मूले में एफ की रिक्वायरमेंट होती है, तो एफ कितना होता है? Frequency of the median class, तो फोर्टीन हो जाएगा। ओके, अब आपको मीडियन क्लास के अलावा आपको सी एफ निकालना होता है, C F of the preceding class निकालते हैं। तो प्रीसीडिंग क्लास कौन सी आपकी? ये हंड्रेड से लेके वन ट्वेंटी वाली मीडियन क्लास के जस्ट पहले वाली फ्रिक्वेंसी क्लास का सी एफ, तो कितना हो जाएगा? वो ट्वेल्व हो जाएगा। ये सारी वैल्यूज़ मैं आपको बता चुकी हूँ, यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ भी है। L is one twenty, H is twenty, F is fourteen and C F is twelve. Okay, यहाँ पे मैंने सारी चीज़ें यही बताई थी आपको। ये C A, this is your C F, this is your F, okay, and H is twenty, ये सारा चीज़ें मैं बता चुकी हूँ आपको। ओके, एच या ट्वेंटी बताया मैंने आपको। तो यही सारी चीज़ें आपको क्या करनी है, फॉर्मूलेज में पुट करनी है। ये फॉर्मूला है आपका, सिंपल वैल्यूज़ को यहाँ पे पुट करें। ओके, इतना कैलकुलेट खुद कॉपी पेन लेके सॉल्व करें, यही सजेशन है मेरा। अब आपने इसको सॉल्व करना स्टार्ट किया, थर्टीन बाई फोर्टीन आया, टू की टेबल से कट करना है तो कट करवा दें, टू के ये टेन हो जाएगा और टू सेवन ज़ा फोर्टीन हो जाएगा। अब थर्टी वन थर्टी हो जाएगा, वन थर्टी बाई सेवन जब आप करोगे तो कर सकते हैं, सेवन के टेबल से यदि आप कट करना चाहें तो सिक्स से एटीन पॉइंट समथिंग आएगा, एटीन पॉइंट तो आपका आएगा फाइव सेवन समथिंग आएगा, एटीन पॉइंट फाइव सेवन। जब आप इसको डिवाइड करोगे फिर एटीन पॉइंट फाइव सेवन को आप जब वन ट्वेंटी में ऐड कर दोगे तो कितना हो जाएगा, one thirty eight point five seven हो जाएगा। ओके, तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, आप मीडियन निकाल सकते हैं। मीडियन निकल गया आपका ये median one thirty eight point five seven. अब मैं मॉड का फॉर्मूला होता है three median minus two mean, यहाँ पे सारी रिस्पेक्टिव वैल्यूज पुट करो, ये मीडियन निकाला, मीडियन का वैल्यू रखा, ये अपने मीन का वैल्यू रखा, कैलकुलेट करके सब्ट्रैक्ट करें तो आपको इतना मिल जाएगा। तो मॉड भी हम यहाँ पे कैलकुलेट कर चुके हैं। स्टिल कैलकुलेशन में कहीं दिक्कत आ रही तो कमेंट करके बता सकते हैं। और यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो की लिंक्स अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। Thank you very much.